तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्छा साथवी की विग्यान के बारे में इसमें अभी तक हम लोग माच चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका छटबा चेप्टर है बहुत दिक एवं रासायनिक विग्यान याद रखिए जो भी आपकी कक्छा चटबी की NCEIT कतम हुई है और जो कक्छा साथवी की और जो हम लोग आँगे देखेंगे वो सभी आपको एक ही जगए मिल जाएंगे NCEIT पूर्ण कबरेज के नाम से आपके फिरे लिष्ट सूची बनी विए उसी में सभी गुक से टली विए हैं तो चलिए बात करते हैं लोग चटबे अध्याय के बारे में दैनिक जीवन में हमें अपने आसपास बहुत से परिवर्टन दिखाई देते हैं इन परिवर्टनों में एक यादि पदाल्द समलित हो सकते हैं उधारन के लिए आपकी माता जी आप से सीतल पेपद आने के लिए पानी में सक्कर भूले के लिए करते हैं सक्कर का बिलेयन बनाना एक परिवर्टन ही है इसी बिकाद दूस से दही जमाना एक अन परिवर्टन है कभी-कभी दूद खटा हो जाता है दोद का कट्टा होना भी एक आपका परीवर्दन है खिचा हुआ रवर्ट बैंड भी किसी परीवर्दन को पिदर से करता है ऐसे दस परीवर्दनों की सोची बना सकते हैं इस अध्याय में हम कुछ क्रिया कलाब करके इन परिवर्थनों की प्रक्यति का अध्यान करेंगी, ब्यापक रूप से एक परिवर्थन दो पिकार की होते हैं, एक आपका भोती और दूसरा दसाएने, याद रखिए आपको इस किरिया कलाब के चक्र में नहीं बीदना है, आपको वस पढ़ के निकल जाना है, क्योंकि य मूनी के लिए है, वही दोहराती रहनी, अगर आप लोग इस चक्र में बीद गए तो एक से डिड़ साल इसी में लग जाएगा, बात करते हैं बहुत दित परिवतन, कागज के टुकडे को चार वर्गा का टुकड़ों में काटी है, अप्यत एक बर्ग को पुनहा चार टु को फ़र सदवा किसी मेज पर, इस विकाल लगाएगे, जिससे एक टुकडे परस्पर जोड़कर कागज के टुकडे का मूल आखाल लेने, इस पर्थ टूप से आप टुकडों को पुना जोड़कर मूल टुकडा नहीं बना सकते हैं, पहले अपंग च्यार टुकडों में ए इस तरह ऐसे, अपनी कच्चा के चौप बोट के आसपास फरस पर गिरे, चौप पाउडर को इकत्तित करें, करने हैं अथवा चौप के एक छोटे टुकडे का चूण पाउडर बना ले, इस पाउडर में थोड़ा जल बलाकर पेश्ट बना ले, इसे चौप के आकार में ब थोड़ी बरक लीजिए, बरक के थोड़ी से भाब के पिघलने का, पिघलने तक बरतन को दूम में रखें, अब आप के पास बरक और जल का मिसरन होगा, अब आप कटोरी को हिमकारी मिसरन है यानि के बरक और नमग में रख दें, क्या जल फिर से ठोस हो जाएगगी, क्रिय क्रिया कलाप 6.4 एक पाक्त में थोड़ा सा जल लेकर उसे उबा लिए क्या आपको जल की सतय से भाप निकलती दिखाई देती है उबनते हुए जल से कुछ दूरी पर भाप के उपर किसी बर्तन को उल्टा करके रखिए बर्तन की भीतरी सतय को देखिए क्या आपको वहां जल करते समय ध्यान रखें के रिया कलाप 6.5 उपयव की जय चुके लोहे की आरी के बिलेड को चिम्टे से पगड़िये बिलेड के मुक्त सरे के अग अंगले भाग को गैस स्टोप की ज्वाला पर रखिए कुछ मिनिट तक पितिच्च्छा किए क्या बिलेड के अग भाग के रंग में कोई परिवर्तन होता है बिलेड को ज्वाला से टाइए उस समय बाद अग भाग को पुना देखिए क्या इसका कोई पहले वाला रंग बापसाद जाता है क्रिया कलाप 6.1 और 6.2 में आपने देखा है कि कागद तथा चौक के आमाप साइड में परिवर्तन हो जा ठोश से द्रव और ग्या सी द्रव क्रिया के लाप जो 6.5 में आरीक बिलेड का रंग गरब करने परिवर्तित हो जाता है पदार्त की आकार आमाप, साइज, रन और अवस्था जैसे गुड़ उसके बहुतिक गुड़ कहलाते हैं क्या कहलाते हैं? बहुतिक गुड़ पदार्त की आकार आमाप, रन और अवस्था जैसे जो उसके गुड़ होते हैं उन्हें हम बहुतिक गुड़ कहते हैं वह है परिवर्तन जिसमें किसी पदात के बहुत तिक गुड़ों में परिवर्तन हो जाता है, बहुत तिक परिवर्तन करे लाता है, देखिए इसतना इस दो लाइन की परिवासा समझाने के लिए और बहुत तिक परिवर्तन के बारे में बताने के लिए पूरा दो पेज की कह तो हमें इतना ही बस बढ़के निकल जाना और इससे याद रखना है बस बहुत दिक परीवतन सामान उत्करमडी होता है ऐसे परीवतन में कोई नया बदार नहीं बनता है अब हम दूसरे के परीवतन पर विचार करते हैं रसायनिक परीवतन लोहें में जंग लगना एक ऐसा परीवतन है जिससे आप बलीभाती परचित हैं यदि आप लोहें के टुकड़े को कुछ दिनों के लिए खुले में छोड़ दें तो इस पर भूरे रंकी पदार्थ की परज्यम जाती है या पदार्थ जंग कहलाता है यह पर क्रब जंग लगना कहलाता है पार कत्पा लौन आधी के लोहे के धरवारी अथबा बगीचो या पार्ट आधी में रखी लोहें की बेंचे और लोहें की लगब कोई भी बस्तु जो खुले में रखी रहती है उसे क्या कहते हैं जंग लगती है उसमें आपने देखा होगा देखिए लोहे की कुछ जंग लगी बस्तु में पड़ी जब लोहा इस तरह से पढ़ा रहता है तो उसमें जंग लगता है आपने देखा होगा कि घर में रखी को लाड़ी हा तोड़ा आदोई को बायू में कुछ दिनों तक खुला रख देने पब उसमें जंग को वहा नहीं है जंग उस्पदार से भिन होता है लोहे से भिन होता है जिस पर यह लगती है आईए कुछ परिवर्तन ऐसे परिवर्तनों पर विचार करें जिनमें नए पदार नेर्मित होते हैं किरिया कलाफ 6.6 सावधानी सावधानी को पड़कर विचार जो कर ले या करिये मैगनेशियम के जल्टे हुए फीते अतवा तार की ओ लंबी अवदी तक देखना हानिकारक होता है सिर्खचकों को बच्चों को बताना चाहिए बिजलते हुए मैगनेशियम की ओ अधिक समय तक टक टकी लगा कर ना मैगनेसियम की पत्ली पट्टी फीता अत्वत तार कट उपड़ा लिए इसके सेरों को रेक माल से साप किजिए प्रकास देती हुई जलने लगी पूरी तरह जलने के बाद कुछ स्वेद भस पाउडर से रह जाती है क्या भसम मैगनेसियम के भीते जैसी लगती है इस परिवर्तन को निमलिकित समीकर्ण द्वारा ब्रेक्ट किया जा सकता है मैगनेसियम ऑक्सीजन के साथ किरिया करके मैगनेसियम ऑक्साइड बनता है MBO द्यान दें कि यहां लिखी समीकर्ण गड़ित में प्रयोग समीकर्णों से भिन जोते है इस विकार के समीकर्ण में तीर का अर्थ होता है बनना या हो जाता है इसका मर्थ होता है जिस दोनों क को मिलकर क्या बनता है उसे ही बैक्ट करता है। इस पुस्तक में रसायनित समीकर्णों को संतुलित करने का कोई प्रयास नहीं किया जाओ है और नहीं यह चात्रों को उसे अप्यचिते। भसम को इकतित करके इसमें जल की कुछ मातरा मिलाई है। मिसरण जली ये बिलेन को अच्छी तरह हलाई है। मिसरण का लाल और नीले लेटमस पत से परिच्छन कर सकते हैं। क्या मिसरण लाल लेटमस को नीला कर देता हैं। क्या मिसरण को मिसरण नीले लेटमस को लाल कर देता हैं। इस परिच्छन के आदार पर आप जली ये बिले कुछिस रूप में भरीके करेंगे अम लिए अत्वा चारिए बसम को जल में घोलने पर यह नया पदार्थ बनाती है इस परिवर्तन को निम्लिके समीकर के द्वारा दिखाया जाते है मैगनेसियम ऑकसाइड पिलस जल से मिलकर बनेगा मैगनेसियम हाइड्रोकसाइड जैसा क जो मैगनेसियम के जलने पर बनता है मैगनेसियम हाइड्रोकसाइड एक अन नया पदार जो मैगनेसियम ऑकसाइड को जल में घोलने पर बनता है क्रिया कलाव 6.7 काच के गिलास या कटूरे अत्वा चोड़े मुहिकी बोतल में लगबक आधा कप पानी लेकर उसमें एक चम को क्या बोते हैं नीला थोता गहोर लेजिए इसी तरह समझाया जाता है अब जैसे आपको पता चल गया है कोपर सल्फिट को नीला थोता भी बहुत थे इस बिलेन में इनी सब्दों को आपको याद रखना है इस बिलेन में तनू सल्फिरेट अमलत की कुछ भूने बिलेन का बिलेन मिल जाएगा एक परक्नली अथवा कांच की छोटी बोतल में बिलेन का थोड़ा सा नमूना बचा लिए सेस बिलेन में एक कील अथवा उपयोग के लिए किये जाचुकी बिलेड का टुपड़ा डाल दीजिए लगवाग आधिक हंटे तक मिस इतीक्षा कीजिए अब बिलेन के रंग को देखिए इसकी तुला अलग से बचाएगे नमूने बाले बिलेन के रंग से कीजिए लोहे के साथ अभी किरिया के कारण कॉपर सल्फेट बिलेन में रंग में परिवर्तन या आपका आइरन सल्फेट हलका रंग कॉपर सल्फेट बिलेन नीला रंग क्या आपको बिलेयन के रंग में कोई परिवर्थन दिखाई देता है कील अत्वा बिलेड को बाहर निकाले देता है कैसे में कोई परिवर्थन दिखाई देता है आपको जो परिवर्थन दिखाई देते हैं वे copper sulfate और लोहे के बीच अभी किरिया के कारण होती है billion के रंग का नीला नीले से हरा हो जाना एक नए पदार्थ iron sulfate के बनने का कारण होता है लोहे की कील भूरा निच्छे copper या ताबे की परत के कारण होता है जो एक अन्वन नया पदार्थ है हम इस अभी किरिया को निम्न प्रिकार से ब्यक्त करते होते हैं copper sulfate का billion C-U-S-O-4-S का रसाइने सूथ है नीला तो तो भी होते हैं लोहा का सूथ रसाइने सूथ F-E-L यह अभी किरिया करते हैं और iron sulfate of billion बनाते हैं लगबक एक चम्मक शिर्का लेज़े इसके चुटकी बहर खाने का सोडा लेज़े आपको एक बुदबुदा हट की धौनी सुनाई देगी और और गैस के बुलबुले बाहर निकलते दिखाई देंगे इस गैस को चित्व 6.5 में दिखाए गए बिवस्था के इमसाथ ताजे बने चूने के पानी में से बुजारियों चूने का पानी तियार करने की विदी अध्याए 5 में बताए गई थी आपको चूने के पानी में क्या परीवतन होता है और अपनली में परीवतन निमने पिकाल से होता है सिर्खा, एसेटिकम, खाने का सोड़ा, सोडियम, हाइड्रोजन यह अभी कीजिया करके बनाता है कारवन, डायोकसाइड और अन्नपदार देता है यह है चूने के पानी में गयस को घुजारने के लिए उसता है सिरका खाने वाला स्षुड़ा कारवंदाय है और यह चूने का पानी कारवंदाय ऐकसाइड, CO2 और चूने के पानी के बीच अभी करिया निम्नपकासे होती है CO2 और चूने का पानी C-A-O-H-O-B-K, थोड़, आधार है इसका केल्सियम कार्वोनेट, जल्ब, जब कार्वन डाई ऑक्साइड को चूने के पानी में प्रभावित किया जाता है, तो केल्सियम कार्वोनेट बनता है, जिस से चूने का पानी दुदिया हो जाता है, चूने के पानी दुदिया हो ज कि हम स्वसन में जो बायू बाहर निकालती हैं उसमें कार्बंटाइट ऑक्साइड की मात्रा अधिक हो थी है क्रिया कलाब 6.6, 66.8 में आपने देखा है कि पितेग परिवर्तर में एक या अधिक नए पदार बने थी क्रिया कलाब 6.6 में मैग्रेसियम को बायू की उपस्तिती में जलाने पर बनने वाली पसम एक नए पदार थी क्रिया कलाब 6.7 में कॉपर सलपेट की लोही के साथ अभी क्रिया से आईरन शलपेट और कॉपर बने थी ए दोनों नही पदार थी कॉपर लोही के बलेट पर नेच्छे पित हो गया थ क्रिया कलाब 6.8 में सिर्का और खाने के सोड़े की अभी क्रिया से कारवन डाई ओक्साइड बनी, सीओ डू बनी जिसने चूने के पानी को तुदिया कर दिया, क्या आप इस अभी क्रिया में बनने वाले नई पदार का नाम बता सकते हैं वह है परिवर्तन जिसमें एक अत्वा एक से अधिक नई पदार्त बनते हैं, रसायनिक परिवर्तन कहलाता है, रसायनिक परिवर्तन को रसायनिक अभी क्रिया भी कहते हैं, अब देखिए, एस दो तीन लाइन की परिवासा पूरा बताने के लिए, कितना पूरी कहानी गड इतना अकिवल यहां से लेकर यहां तक की बताने के लिए हुए परिवर्तन जिसमें एक अत्वा एक से अधिक नई पदार्थ बनते हैं रसायनिक परिवर्तन को रसायनिक अभी के लिए भी करते हैं रसायनिक परिवर्तन हमारे दीवन में अत्यदिक मत्पूर है। सभी नए पदात रसायनिक परिवर्तन के पैड़ाम स्वरूप ही बनते हैं। उधारन के लिए भोजन का पाचन, फलों का पकना, अंगूर का खिडवन, आधी बेभिन रसायनिक परिवर्टनों के कारण होता है। और उस्दिवी रसायनिक अभी किरिया की सिंखला का अंतूत्थपाद होती है। उपयोगी नई परिवर्टनों का अध्यान करेक्टी ही की जाती है। हमने देखाए कि रसायनिक परिवर्टन में एक यायव से अधिक नई परिवर्टन निर्मित होती है। नई रसायनिक परिवर्टन में नए घटनायों और घटनाय भी हो सकती है। उसमा पिकास, अध्वा किसी अनपिकार की विकरन, उधारन के लिए प्रावेगनी का निर्मोक्त, बहार निकलना, अध्वा उनका आउसूसित होना, दोनी का उत्मन होना, गंद में परिवर्तन होना, अध्वा किसी नई गंद का बनना, रंग में परिवर्तन होना, किसी गैस कि इसका बनना आई अब हम कुछ अनुधारण पर विचार कर सकते हैं आपने देखा कि मेगनिसियम के फीते का जलना एक रसायनिक परिवर्तन है खोईला लकडी अत्वा पत्तियों का जलना भी रसायनिक परिवर्तन है बास्तों में किसी भी पदार्प का जलना एक रसायनिक परिवर्तन है जलने के साथ सदे उसमा का उत्पादन होता है पटाकों का विस्पोर्ट एक अन्द रसायनिक परिवर्तन है आप जानते हैं कि ऐसे बिस्पोर्ट से उस्मा, प्रिकास, दोनी और आरुची कर गय से उत्पन होती है जो बाई मंडल में कुदूसित पिदूसित करती है इसलिए आपको पटाने ना जलाने की सलाय दी जाती है जब आप भोजन सामगरी बासी हो जाती है अथवा सड़ गल जाती है तो उससे दुरगंद आने लगती है क्या हम इस परिवर्टन को रसानिक परिवर्टन कह सकते हैं संभावता आपने देखा है होगा यदि सेव को काटने की बाद तदकाल ना खा लिया जाय तो उससे कटे हुए टुकडे बूरे रंके हो जाते है यदि आपने रंग में यह परिवर्टन नहीं देखा है तो किसी सेव का एक टुकडा काटिए उसे कुछ देर तक ऐसा ही छोड़ दीजिए इसी पेकार के काकरिया कलाब आलू अत्वा ब्यगन के टुकडे के साथ दोहरा लिए ऐसी पितेग इस्तिती में रंका परिवर्टन बास्तों में किसी नई पदार्थ अत्वा पदार्थों के बनने की कारण होता है क्या है पर परिवर्थन और रसानी परिवर्थन नहीं है सुरक्षात्मक आवरण आपने बाईयो मिनडल में ओजोन की परत के वारे में अवस्थ सुना हुए यह हमें सूर के पिकास में उपस्थिक हानी कारग पराव्यगनी केनों से बचाती है ओजोन पराव्यगनी विकरन को आउसोसित कर लिती और ऑक्सीजन में परिटा हो जाती है ऑक्सीजन ओजोन से बिन होती है क्या हम ओजोन को अभगटन को रसानिक परिवर्थन कह सकती है यदि ओजोन द्वारा पराव्यगनी करने विकरन आउसोसित नहीं होती तो पितवी की सतय पर पहुँचकर हमें वरणने जीवणों को हानी पहुचाती है ओजन इस बिकरम से हमें सुरक्षा पिदान करने है प्राव्यगनी कावर्ण की तरह कारी करता है आगे बात करते हैं अध्याए दो में सोरी अध्याए पाँच में अपने अमल चारत की परस्ट पर मिलाकर उदासीन क्रिया किया था क्या उदाती करन की अभिक्रिया रसानिक परिवर्थन है लोहे में जंग लगना आई हम जंग लगने की गठना और पुनाः विचार करते हैं यह एक ऐसा परिवर्थन है जो लोहे की बस्तों को परभावित करता है और धीरे धीरे उन्हें नश्ट कर देता है चुक्के लोहे का उपयों सेतु, पुल, जहाज, काट, रखादी का धाचा बनाने और अनकाई कई बस्तों को बनाने के लिए किया जाता है अताहा जंग लगने के कारण होने वाली आर्थिखानी बहुत अथिक होती है जैसे जंग लगने की पिकरिया को निमलिकित समिकर्ण द्वारा ब्यक्त किया जा सकता है लोहा हो गया, ऑक्सिजन हो गया और बायू, प्लस जल, सिय अभी किरिया करकर जंग, आरन ओक्साइड बोलते हैं से, एक्टी टू, ओ त्री इसका सूट थे जंग लगाने के लिए ऑक्सिजन और जल दोनों की उपस्तिती अनिवार है लियाद रखना जलवास। बास्तों में यदि बायू में आदिता की मात्रा देखो, अर्थत नमी यदेखो तो जंग आपकी जल्दी लगते हैं। हम जंग लगने से रोप थाम कैसे करते हैं। लोही की बस्तूओं को ऑक्सिजन अत्वा जल अत्वा दोनों की संपर्क में आने से बच्चा करिए ऐसा किया जा सकता है। इसका एक सर Лव उपाए उन पर प्रेंट अत्वा ग्रीज की एक परच चड़ाना है। बास्ता में लोहे की सभी बस्तुओं पर नेमित रूप से प्रेंट अत्वा ग्रीज की परत चड़ायन चड़ाते रहना चाहिए जिससे उनमें जंग लगने की को रोका जा सकता है एक अनोपाय लोहे के उपर क्रॉमियम अत्वा जस्ता जिंक जैसे किसी दातु की परत चड़ाना है लोहे पर जिंक की परत चड़ाने का पिक्रम यसद लेपन गेलवे नाईजेशन कहलाता है लोहे पर जंग की परचड़ाने को क्या कहते हैं पिक्रम यसद लेपन या फिर गेलवे नाइजेशन अपने घरों में पानी की अपोर्ती के लिए उपेव होने वाले लोहे के पाईप यसद लेपित होते हैं जिसमें उपर जंग नहीं लगती है उनपर क्या आप जानते हैं कि पानी के लिए लोहे के बने होते हैं और उनका एक पार हम इसा पानी में डूबा रहता है पानी के उपर के भाग पर भी जलकी बूने गिरती रहते हैं यही नहीं समुद्धि के पानी में अनेक लवड भी पाया जाते हैं लबड युक्त चल जंग लगने के पिक्रियम की दर्ग को बढ़ावी देता है अतहा जहाजों पर प्रेंट करने के बाद थी उन्हें जंग लगने से काफी छती होती है यही नहीं जहाजों के लोही के कुछ बाद को बदलना पिती वर्स आवस्यक हो जाता है क्या आप विस् जैसी मेगनिक जैसी धातूओं को मिलाकर बनाया जाता है इसमें जंग नहीं लगती है आपके चाहिए इस्टेनलेस इस्टेल लोही में क्रिष्टी करन क्रुष्टली करन कच्छा चर्वी में आपने पढ़ा था कि साधान नमक लवड को समुद जल के बासपन द्वार में प्राप्त किया जा सकते हैं इस पेकार प्राप्त होने वाला नमक सुद्ध नहीं होता है वो उसके क्रिष्टलों के आकाल को इस्पट रूप से नहीं देखा जा सकता है तदा पी किसी पदार्द के सुद्ध क्रिष्टल उसके बिलियन से प्राप्त किया सकते है या पिक्र यागलाब 6.9 मैं अमल का उपयोग किया जाना है अथा इसे सिक्चक की उपस्तिती में किया जाए किसी बीकर में लगवग एक कब जल लीजिए और इसमें तनू सलफेरे कम लिखिए कुछ बूने मिलाईए जल को गरम कीजिए जब जल वलना आरम कर दो तो इसमें धीरी-धीर और प्वर खोलना संभव ना हो ब्लेयन को फिल्टर पेवर की साहता ती चान लिए उसे ठंडा होने दीजिए जब भीलेयन ठंडा हो राहओ तो उसे हेलाड उला कर, या अन किसी पिकार ना च्रीए। कुछ समय बात ब्लीयन को देखिए क्या आपको कॉपर सलफेर के दिखाई देती हमें यदि नहीं तो और समय का फितिक चकी आपने बहुत देको रसानिक परिवर्तन के रूम में पहचानने का प्रियास करते रही है तो चलिए इसमें हम लोग बरने हैं क्या क्या जाना है रसानिक परिवर्तन के बारे में जाना है रसानिक परिवर्तन के बारे में किस्टली करन यस तद लेपन बहुतिक परिवर्तन के बारे में जंग लगने के बारे में हमारे लिए पूरा अध्याय का निस्कस यह था यह क्या सीख लिए परीवर्तन दो पिकार के होते हैं बहुत दे कत्वा रसाइनिक धौतिक परीवर्तन में पदार्तों के बहुत गुड़ों में कुछ परीवर्तन होते हैं इन परीवर्तनों में होने बाले नई पदार नहीं बनते हैं इन परीवर्तनों में कोई नई पदार नह आपके अब्यास के लिए कुश्चन्स दिएगा है इसकी इन्सोट ले लिए या फिर पीडिया टेलीग्राम पर डली वही है वहां से देटेएगा अच्छे से पढ़ते रहिएगा इसमा ऐसा कोई भी टंस नहीं बलेगा जो आपको समझने ना आ सकी तुई था आपका छटवा चप्टर बहुत दीक एवं रसानिक प्रीवर्तम अध्याय साथ में बात करेंगी मौसम जलवायू तथा जलवायू के अनुरूप जन्तुओं द्वारा अनुकूलन